So guys, अपने पिछले वीडियो के अंदर हम लोगों नहीं ये देखा था कि किस तरह से हम लोगी जो हमारी न्यूज आप है, इसके अंदर स्टेट को सेट कर सकते हैं, प्रॉप्स को सेट कर सकते हैं, इस वीडियो में अब हम एक ऐसा काम करने वाले हैं कि आप लोग भी बूलोगे, मज़ा आया, क्योंकि आप जब सारे के सारी इमेज़ और न्यूज पॉपॉलिटे की, तो मज़ा आएगा ही आएगा, ठीक है, तो देखते हैं, इस मज़े को कैसे लिया जाए, तो हम क्या करेंगे, आप एक एरर सा आ रहा है, जीब सा, सम्थिंग इस अल्रडी रुनिंग ऑन पोर्ट थीन अजार, अच्छा मैंने दो बार रन कर दिया, शायद कोई बात नी, एक डिलीट कर दिया मैंने, तो यह अब भी जो है, यह यह एरर चला जाएगा, ठीक है, हाँ चला गया, और अब हम ब्या करेंगे, कि मैं आप लोग को दिखाता हूँ, जो हमारा sample output था, इसके अंदर के जो articles से, in fact, इन articles को हमने news.js के component के अंदर डाला हुआ था, ठीक है, पता नहीं क्या क्या निकल रहा है मूँ से, तो हम लोग क्या करेंगे, कि articles is equal to यह चीज मैंने करी, ठीक है, और यह एक array है, इसके अंदर objects है, source, author, यह सारी के सारी keys से टोर हैं, ठीक है, तो मुझे क्या करना है, इस article को, यानि की जो मेरे state के अंदर article है, उसको मिझे अईटेरेट करना है, और मुझे क्या करना है, यहाँ पर दिखाना है, ठीक है, तो सबसे बह độ तो मैं क्या करओंगा, यह जो यह र्टिकल्स जो है, इनको मैं करताओं सारे के सारे से से माटिकल्स हैं मुझे क्या करना है कौन से आचिकल्स , वो डिस्पले करने है ठीक है तो Ctrl-Z करके शीज को जल्दी से अंडू कर दूँगा यह सारे जो मैंने आर्टिकल्स रखे मैं सिर्फ यह रखूंगा सिर्फ एक रखूंगा ठीक है यह वाला डिव रखूंगा बस और बाकियों को रहने दूँगा और यह वाला डिव भी जो है ना उसका image URL hardcoded नहीं होगा वो this.state.articles से आएगा ठीक है this.state.articles तो कैसे किया जा तो मैं क्या करूँगा कि सबसे पहले तो यह ब्राकिट लगाऊंगा लिखूंगा this.state.articles ठीक है यह क्या है this.state.articles क्या है इस सारे के सारे articles है मेरे अब मैं क्या करूँगा लिखूंगा dot map ठीक है map किया एक higher order array method है आपको क्या करना इसको एक arrow function देना है तो मैं क्या करूँगा एक arrow function दूँगा इसको सबसे पहले मैं जो मेरा arrow function उसकी body लिख लूँगा यह इतना मैंने arrow function दिया और bracket pair colorizer जो मैंने use किया हुआ है उस element लिखा मैंने याप और मैं आपर दिख दूँगा console.log element और मैं आप लोग को यह दिखाना चाहता हुँ कि console पर हमारा element लोग हो जाएगा यानि कि यह जो object ही लोग हो जाएंगे console पर दिखाता हुँ आप लोग को मैं तो मैं अगर यहां पर खोलूं इसको console को अपने तो आपको use करनी है तो आपको arrow function के अंदर से return करना पड़ेगा अभी तो मैंने सिर्फ console पर log करें चार objects तो यह देखो यह चारो के चारो जो हमारी news है वो यहाँ पर दिख रही है क्या यह चार objects है क्या यह सिर्फ 4 objects है यह भी देख लेते एक दो तीन चार है यह जी सिर्फ 4 है ज्यादा लग रहे थे मेरे को पहले बट कोई बात नी चार है ठीक है तो चार news objects को news items को हमें आपर जो है display कराना है कहाँ पर display कराना है हमें कुछ ऐसे display कराना है कि यह row के अंदर रहे तो मैं क्या करूँगा कि जहाँ पर मैंने console.log करके लिखा हुआ है यह element वहाँ पर मैं क्या करूँगा कि यह चीज रिटर्न करा हूँगा तो मैं सबसे पहले तो row के अंदर डालूँगा इस चीज को ठीक है और मैं console.log नहीं करना चाहता है in fact मैं console.log जहाँ पर हो रखा है वहाँ पर मैं चाहता हूँ कि मैं return करूँ क्या return करूँ मैं यह चीज रिटर्न करना चाहता हूँ ठीक है तो यहां तो मैं लिख सकता हूँ return कुछ इस तरह से ठीक है और उसके बाद मैं क्या करूँगा सबसे पहले मैं सिर्फ इतना दिखाता हूँ आप लोग यूनीक की प्रॉप होना चाहिए, यूनीक की प्रॉप का क्या मतलब है, कि या जब भी आप .map यूज करते हो, राइटरेट करते हो elements को, तो हर एक element को एक आपको unique की देनी पड़ती है, क्या चीज यूनीक है मेरी, मेरे URL यूनीक है, कौन सा URL यूनीक है, image, image का नहीं, सिर्फ URL, जो मेरा news का URL, और मैं क्या लिखूंगा यहाँ पर, element.url, मैं destructuring भी यूज कर सकता था, यहाँ पर मैं लिखें नहीं कर रहा हूँ, मैं थोड़ा सा easy रखना चाहता हूँ, उन लोगों के लिए जिनकी JavaScript कच्छी है, ठीक है, destructuring भी कर लेंगा यभी थोड़ी दिर में, देखो मैंने यहाँ पर element.url लिख दिया, यहाँ पर क्या करूँगा, मैं title की जगह क्या लिखूंगा, title की क्या है यहाँ पर, title की की title ही और description की description ही, तो title is equal to title लिखूंगा, description is equal to description लिखूंगा, news.js के अंदर, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा element.title, element.title, और यहाँ पर element. .description लिख दूँगा ठीक है तो copy करूँ मैं इसको यह जो mydesc लिखा हुआ है यहाँ पर element.description ठीक है और यह जो image url है उसमें क्या लिखा जाएगा उसमें लिखा जाएगा element.image url अब यहाँ पर देखो url to image यह automatically देखो यहाँ पर कितना smart है मुझे automatically दे दे रहाएगी भाई देखो आपकी state में यह चीज़े है आप url to image उसका नाम url to image है तो काफी convenient हो जाता है visual studio code को यूज़ करना आप यहाँ पर देखो यह जो अपाल तो अभी यह error देना है यह मुझे check करना पड़ेगा क्योंकि मैंने यहाँ पर की दे रखा इसको ठीक है तो मुझे यहां पर नहीं देना है impress first div return कर रहा हूँ तो मुझे की यहां पर देना है news item को नहीं देना है जो चीज मैं return कर रहा हूँ तो इस वाले div को देना पड़ेगा अब वो error चला जाएगा तो अब यह मैं इस ख concret करो सारे error हमारे खाली हो चुक है यह Hello I am a constructor from news component मैंने आपको दिखाया था अभी देखो यार लग रहा है कि हाँ हम कुछ पढ़ रहे है और read more पर click करके मैं चाहता हूँ कि नई tab में पूरी news ही खुल जाए ठीक है यह मैं कर सकता हूँ कैसे कर सकता हूँ इस चीज को जो मैंने news url को to do कर रहा है मैं क्या करूँगा news url को element.news url कर दूँगा और यहाँ पर इसको catch करूँगा news url को जो पहले मुझे दिखा रहा था कि आपका url use नहीं हुआ है अब मैं जो news url मैंने pass किया है news news url जो pass किया है मैं इस news url को यहाँ से पकड़ूँगा और यह जो hrfs का इसको मैं news url कर दूँगा और अगर आप hrf में target is equal to underscore blank करते है तो क्या होता है कि नई tab में खुल जाता है पूरा article तो मैं इसको save करूँ अगर आपको दिखा हूँ अभी reload करके देखो मैं आपर इसको खोल रहा हूँ तो यह नहीं खोल रहा है news url नहीं आया आपर इसको reload करता हूँ अब देखता हूँ यहाँ पर क्या दिक्कत आ रही है तो news url इसके hrf में नहीं आया hrf is equal to news url तो मैंने गरबड कर दी कि मुझे news url as a javascript object देना है कुछ इस तरह से as a javascript देना है sorry not object as javascript देना क्योंकि news url is a javascript variable ठीक है अब आ जाना चाहिए है आपर देखो अभी अगर मैं read more पर click करता हूँ कुछ नहीं हो रहा है देखता हूँ क्या गलती हुई है क्या कोई गलती हुई है तो यहाँ पर news url है नहीं शायद I'm not sure HRF बिल्कुल भी कुछ नहीं है ऐसा क्यों हो रहा है मैं देखता हूँ इस चीज को तो मैं इसको बंद करूँगा console को और यह क्या रहा है news url is defined but never used ऐसा क्यों बोल रहा है यह चीज मैं देख रहा हूँ reload करता हूँ इसको मैं दुबारा से और देखता हूँ कि क्या यहाँ पर मैं नहीं news में जा रहा हूँ की नहीं जा रहा हूँ अगर मैं इसको rightly करके inspect करो तो यहाँ पर news url set नहीं हो रहा है which is a bad news ठीक है अभी news क्यों नहीं खुल रहा हूँ इन individual read modes पर click करके अच्छा एक चीज यहाँ पर मुझे थोड़ी सी खटक रही है वो पता है क्या अब आपको खटक भी सकती है नहीं भी खटक सकती है मैं आपको चीज चीज अच्छी लगे ठीक लगे मैं आपर क्या करना चाहता हूँ कि यह जो description है इसको मैं limit करना चाहता हूँ कुछ characters तक और मैं dot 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 करके read more पर user क्लिक करवाँगा ताकि यह सब कुछ मेरे uniform दीके आप देखे लिए यह थोड़ा सा बड़ा है यह छोटा है फिर यह इतना है तो मैं इसको थोड़ा सा ऐसे रखना चाहता हूँ कि size इसका uniform रहा है और वो कैसे होगा uniform size कि मैं इसमें जो number of characters है वो इतने रखना चाहता हूँ मान लो इतने रखना चाहता हूँ number of characters या फिर इतने रखना चाहता हूँ इतने काफी है number of characters तो मैं कोपी करूँ इसको, मैं इसकी length देखूँगा, और इसकी length में कैसे देखूँगा, mytextutels.com, याद है न, अब देखो ज़रूरत पढ़ गए अपनी दूसरी react app में, अपनी पहली react app को use करने की, तो देखो यहाँ पर कितने characters है, 88 characters है, तो मैं 88 characters लोगा सब के, और 88 characters लेन यह लगता है, गल्दी से, हाँ ठीक है, और मैं आपर लिखूँगा, start number 0 हो जाएगा, end number मेरा कितने characters लेने थे मुझे, textutels से बताए, 88 characters, ठीक है, तो मैं 88 characters लोगा, यापर 88 लिख दूँगा, and that's about it, ठीक है, तो मैं सिर्फ इतना लिखूँगा, और मैं क्या करूँगा, इसको reload करूँगा, तो यह देखो, 88 characters तो आ गए, बट लगता है, title के भी मुझे number of characters को limit करना पड़ेगा, और title के number of characters मैं इतना करूँगा, ठीक है, और क्या करूँगा, textutels में ही देखूँगा, कितने characters हैं, 45 characters, तो 45 characters में title के ले लोगा, तो title के मैं 88 ले ले लिए, in fact, मु title के 45 characters, और कम ही लोगा ता कि मैं आपर dot dot लगा सकूँ अपने news item में, अभी तो देखता हूँ कि यह काम भी कर रहा है कि नहीं कर रहा है, यह काम कर रहा है, बट यह 2 line ले रहा है, यह 3 line ले रहा है, इसकी image थोड़ी उची नीची है, तो वो चीज भी हमको देखनी पड़े है, बट मैंने title काफी छोटा रखा है, तो सब में जो title है, वो कम से कम इस से तो छोटा ही होगा, 45 characters से तो छोटा ही होगा, बट इसका check लगा सकते हो, आप JavaScript में टर्नरी operator लेख सकते हो, जो कि मैं अभी नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है, मेभी आप बाद में जब यह app पूरी है, तो यह देखो, यहाँ पर News24 का article आ गया, और मैं इसको पढ़ सकता हूँ, डीटेल में, ठीक है, तो कुछ इस तरह से हम लोग loop कर सकते हैं, अपने this.state.articles को, अब एक दिक्कत है यहाँ पर यार, यह जो हमारे articles हैं, यह कहां से आ रहे हैं, हमने copy कर रहे हैं, अपने sample output applications है, लेकिन मुझे sample output नहीं चाहिए, मुझे actual में अपनी API को इस्तेमाल करके, endpoint को hit करना है, और अगर मैं endpoint को hit करना चाता हूँ, अपनी API को इस्तेमाल करके, तो मुझे use करना पड़ेगा, यह तो fetch API का, या अब तर मुझे use करना पड़ेगा, अपनी Axios वगएरा का, HTTP calls मारन करने के लिए, तो हम लोग fetch API भी use कर सकते है, Axios भी use कर सकते है, देखेंगे किस तरह से हम लोग इसको dynamically fetch करें, ताकि हर बार जब हमारा user आये, तो उसको current news मिले, for example आप यहाँ पर देखो, कि यह जो articles है, इनकी जो date है, वो अभी recent ही है, हम नहीं चाहते है कि user हमारा 10 साल बा नहीं है, तो हम use करेंगे fetch API को, और news API को, news API से लिकर आएंगे, fetch API की साहता से, सारी के सारी latest news, तो यह काम हम लोग अगली वीडियो में करेंगे, और अभी के लिए, I hope कि आप सभी को मजा आ रहा है, अगर आपको आनन्दा आ रहा है, तो नीचे comment में लिखें कि आनन्दा र कि आ सकता है, बाल स्कतर आएंगे, तो तो हम एगली वाल. और आएंगे, जबेंखें राहा है, तो आएंगे, तो यहेंगे, तो यहीं है।